गुड इवनिंग। आप लोग को आज मिसलेनियस वैरायटी में दो क्वेश्चन बतलाते हैं। आप कंप्यूटर यूज़ करते हैं, उसमें keyboard यूज़ करते हैं, टाइप करना होता है तो जैसे वन फिर टू थ्री फोर ऐसे करते हैं। मान लीजिए किसी को सिक्सटीन लिखना होगा तो उसके लिए वन भी क्लिक, वो टाइप keyboard में की दबाएगा, प्रेस करेगा और सिक्स भी करेगा, यानी सिक्सटीन लिखने के लिए उसको दो बार प्रेस करना पड़ेगा, वन और सिक्स। उसी तरह से एक क्वेश्चन पूछा गया कि keyboard का प्रयोग करते हुए संख्या एक से पंद्रह सौ तक लिखने में कितनी बार की का प्रयोग होता है, यानी keyboard पर बटन जो है वो कितनी बार आप प्रेस करते हैं, और ये आपके पास ऑप्शन था। देखिए, जब आप एक से शुरुआत करेंगे तो एक से लेकर पहले नौ तक लिखेंगे आप। एक से नौ तक जो लिखेंगे वह एक अंक की संख्या होगी और नौ संख्या टोटल है, तो नौ बार आप की प्रेस करना पड़ेगा। फिर जब आगे दस से लेकर के निन्यानवे तक आइएगा तो दस से निन्यानवे दो अंकों की संख्या सभी होगी, ये सभी दो अंकों की संख्या होगी, तो इसमें हर एक संख्या में दो अंक आप प्रयोग करेंगे और टोटल संख्या यहां यहां तक नब्बे है, वो ऐसे निकाल लेंगे, निन्यानवे में नौ घटाइएगा तो ये नब्बे आएगा। तो यहां नब्बे संख्या है, दो गुना नब्बे एक सौ अस्सी, ये एक सौ अस्सी हो जाएगा आपका। इसके बाद आप सौ से चलिएगा, सौ से लेकर के नौ सौ निन्यानवे तक आएंगे तो ये तीन अंकों की संख्या हो जाएगी। सौ से नौ सौ निन्यानवे तक आपका तीन अंकों की संख्या है। और देखिए हर एक संख्या में तीन अंक है, मान लो दो सौ पांच भी लिखना है तो दो शून्य और पांच, एक बार दो दबाएंगे, एक जीरो दबाएंगे, एक पांच दबाएंगे, तीन बार आपको की प्रेस करना पड़ेगा, तो तीन हो गया। और यहां से यहां कितनी संख्या आएगी वो देखेंगे, तो क्या करेंगे, निन्यानवे में से सॉरी नौ सौ निन्यानवे में से निन्यानवे घटा देंगे तो ये होगा नौ सौ, यानी सत्ताईस सौ बार की प्रेस करेंगे तो सौ से नौ सौ निन्यानवे तक लिखाएगा। अब लेकिन मुझे लिखना कहां तक है, तो पंद्रह सौ तक लिखना है। अब इसके बाद एक हजार, ये चार अंकों की संख्या हो जाएगी और यहां से आपको पंद्रह सौ तक ही चलना है, क्वेश्चन में जो पूछा गया वहां तक। तो यहां पर संख्या कितनी होगी, पंद्रह सौ में नौ सौ निन्यानवे घटा दीजिएगा, पंद्रह सौ में नौ सौ निन्यानवे घटा देंगे तो यहां पर हो गया पंद्रह सौ हजार पांच सौ एक, यानी टोटल पांच सौ एक संख्या होगी यहां से यहां तक में। और हर एक संख्या में चार बार की प्रेस करना पड़ेगा तो पांच सौ एक गुना चार ये दो हजार चार। यानी अगर कोई व्यक्ति एक से लेकर पंद्रह सौ तक लिखेगा तो उसे की प्रेस करना पड़ेगा nine plus one eighty plus two seven zero zero plus two zero zero four.
ये सभी चीज को ऐड कर दीजिएगा। तो ये हो गया दो दो चार हजार सैंतालीस एक अड़तालीस सौ अस्सी नौ और चार, अड़तालीस सौ तिरानवे, ऑप्शन नंबर सी। यानी टोटल चार हजार आठ सौ तिरानवे बार उसे की प्रेस करना पड़ेगा, तब वो एक से लेकर के पंद्रह सौ तक की संख्या लिख सकता है। तो कहीं से मान लीजिए हम लोग शुरुआत करें, कहीं से कहेंगे नहीं दस से लिखना है, दस से लिखना है तो इधर वाला चीज को छोड़ दो, उससे लेकर के हम लोग काम कर लेंगे। उससे हम लोग निकाल सकते हैं कितना बार हमें की प्रेस करना पड़ेगा। इसी तरह से की वाले पर एक क्वेश्चन और पूछा जा सकता है। वो आपका एक क्वेश्चन इस तरह से पूछा जाएगा कि कीबोर्ड का प्रयोग करते हुए व्यक्ति संख्या एक से हजार तक लिखता है तो पांच सौवीं बार वह कौन सा अंक प्रेस करेगा, कौन सा अंक प्रयोग होता है, ये आपसे पूछ रहे हैं। और ऑप्शन में दो, शून्य, चार, तीन, इनमें से कोई नहीं। तो देखिए जब आप एक से लेकर के नौ तक लिखेंगे तो आप टोटल नौ बार की प्रेस करेंगे, और जब आप दस से लेकर के निन्यानवे तक आएंगे तो दो अंकों की नब्बे संख्या होगी, एक सौ अस्सी बार की प्रेस होगा। यानी यहां तक में आपका एक सौ नवासी आपका की प्रेस हो जाएगा, एक सौ नवासी यहां तक में आ जाएगा। लेकिन मैंने पूछा है कि पांच सौवीं बार, तो इसके बाद जब हम सौ से आगे बढ़ेंगे और यहां अब आगे हम तीन अंकों वाले में चलेंगे, तो अब जो संख्या मेरे पास होगी उसी में से तो कोई संख्या होगी जहां आपका आ जाएगा कि वो एक सौ नवासी है तो पाँच सौ टाइम्स में आ जाएगा। पांच सौवीं बार कब होगा? तो क्या करना है, अब यहां से पूरा हम नौ सौ निन्यानवे तक अगर निकालने चले ना तो बहुत आगे बढ़ जाएंगे हम, क्योंकि नौ सौ निन्यानवे निन्यानवे घटेगा तो नौ सौ संख्या होगी और तीन गुना नौ सौ ये आपका सत्ताईस सौ होगा। तो यहाँ तो अगर यहाँ तक ऐड करेंगे तो two seven one two seven zero zero plus one eighty nine ये आपका टू एट एट नाइन हो जाएगा। उतना तो जाना नहीं है मुझे, मुझे पाँच सौवीं बार ही की प्रेस करना है। क्या कीजिएगा, पाँच सौ यहाँ तक तो वन एटी नाइन आया था, पाँच सौ में वन एटी नाइन घटा दीजिएगा, पाँच सौ में वन एटी नाइन घटा दीजिएगा, तो यहां पर अब आपके पास जो बचेगा वह तीन सौ ग्यारह बचेगा। यानी इस स्टेज के बाद तीन सौ ग्यारह बार जब हम की प्रेस करेंगे और तीन सौ ग्यारहवां बार जब प्रेस करेंगे तभी वो पांच सौवीं बार का अंक आप यूज करेंगे। अब यहां से निकालिए, अब यहां से हम निकाल लेते हैं। देखिए यहां पर से अब जैसे सौ लिखेंगे इसमें तीन अंक, एक सौ एक लिखेंगे इसमें तीन अंक, ऐसे चलेगा। तो अब जो भी संख्या लिखिएगा उसमें तीन तीन अंक का प्रयोग होगा। आपके पास तीन सौ ग्यारह अंक लिखना है, हम तीन से भाग देते हैं, तीन से भाग देंगे तो एक सौ तीन हो, यानी 309 चला जाएगा। यानी 103 संख्या हम और लिखेंगे, जैसे एक संख्या, दो संख्या, तीन संख्या, 103 संख्या हम और लिखेंगे और उसके बाद मेरे पास दो रिमाइंडर होगा, मेरे पास दो शेष रहेगा, दो रिमाइंडर रहेगा। यानी निन्यानवे के बाद 103 संख्या और लिखिएगा। तो सोचिए निन्यानवे के बाद हम अगर 103 संख्या और लिखेंगे तो 202 हो जाएगा। यानी हम 202 तक लिखेंगे तब तक आपका दो बचा रहेगा। यानी आप जब 202 लिखिएगा तो ये चार सौ अंठानवे, ये चार सौ संतानवे, ये चार सौ छियानवे ही रहेगा। इसके बाद जब संख्या 203 आप लिखेंगे तो ये 499 बार होगा और ये आपका 500 बार होगा और ये 501 हो जाएगा। तो बोले 500वीं बार आप कौन सा अंक टाइप कीजिएगा, कौन सा प्रेस कीजिएगा, आंसर हो गया शून्य, जीरो, ये जीरो रहेगा आपका। तो इस तरह के क्वेश्चन में आपसे अगर ऐसे पूछा जाता है तो ये आपका प्रोसेस है सॉल्व करने का। ठीक है, आज यहीं तक रखेंगे, बाकी ऐसे ही और मिसलेनियस के वैरायटीज हैं, आगे के क्लासेस में, आगे के videos में आप देखते चलिएगा। आज यहीं तक।